तो दोस्तों कितना अच्छा होता, अगर आप प्लेइस्टोर में जो अपस है उनको बिना डाउनलोड या इनिस्टोल करें, आप उन एपस को यूज कर पातें, जान पातें कि वो अप्लिकेशन करता क्या है, थाकि आपको जो नेट डाटा हुआ वो वेस्ट ना हो, तो दोस् होगा आपको इस वीडियो के आगे में दिखाऊंगा तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों गूगल ने अपने अंडूइड फोन्स पर हाल में एक नीव फीचर को लॉंच करती है जिसका नाम है इंस्टेट एप्स इसको अगर आप अपने अंडूइड फॉन्स प आप वही पर खा dif ऊपन कर सकते हैं जान सकते हैं कि एप्लिकेशन करता क्या है दोस्तों हाट डी वर ऐसा भी हो जाते की आपको बीना वशदेक्ळिकर्य को तहरे सिर्भ के लिए अब जरुद पढग जाता है दोस्तों और उस आप्लेशन को पर इणिश्रिड करना पड़त है दोस्तोव और कई के अपो लहाए रही कि लिए बीडिशन दाइम भी वेंगा अपसे नहीं होगा दोस्तोव लेकर आप लुगल इंसरोड पर आपने आपने मुहल पर तो आप बीना किसी अप्रिकेशन को डाउनलोड करें उसको चेक कर पाएंगे तो इसके आपको क्या करना होगा इस application मतलब इस feature को अने बल करने के लिए आपको अपने play store पर जाना होगा play store के settings पर जाना होगा जैसे play store settings पर जाएंगे तो वहाँ पर अपको play store version करके नीचे एक option मिलेगा उसको आपको टैप करना है एक बार तो जैसे टैप करेंगे आपका अगर playstore updated नहीं है तो updated होना इस्टार्ट हो जाएगा और अगर updated है तो आपको वहाँ पर लिखाएगा your playstore is up to date तो आप अपडेट करा लिजिए उससे और अगर updated है तो उसके बाद आप और तीन application को update करना होगा जिसका नाम है Google application मतलब Google का जो एप आता है search engine बाला उसको आपको update करना है सिंपले आप Google आप करके search किजिए आपको आ जाएगा उसके बाद आपको Chrome browser जा आता है Google Chrome गूगल की तरप से उसको भी आपको update कर लेना है दोस्तों तो जब update हो जाएगा उसके बाद आपको Google play services करके application आता है अपने phone पर पहले से ही उसको आपको update करना है तो आप अगर simply आपने play store पे search करेंगे Google play services तो वहाँ पर आपको कोई भी Google play service के application नहीं दिखाए देगा आपको second number पर एक application दिखाए देगा जिसका नाम है play service info तो उसको आपको install करना है तो जैसे उसको install करेंगे तो वहाँ पर आपको play store पे tap करना होगा जो three number के उपर आता ह वहाँ पर आपको tap करना होगा जैसे टैप परेंगे तो आपको Google play service आ जाएगा वहाँ पर उसको update करना है तो जैसे update हो जाए वहाँ पर आपको uninstall करके लिखा हुआ आएगा तो जैसे uninstall करके लिखा हुआ आजा आपको simply back आना है और back आने के बाद आपको अपने phone के setting पर आ करेंगे तो वहाँ पर आपको instant app का फीचर है वहाँ पर आपको by default off होगा उसको आपको on करना होगा तो जैसे आपको टैप करेंगे तो आपको जो instant app का feature है वो मतलब आपका पार्मिशन मांगेगा आपको no thanks या yes I am in वहाँ पर आपको दो option मिलेगा वहाँ पर आपको yes I am in प करके application तो जैसी उसको टैप करेंगे search करेंगे search करने के बाद आपको simply आपको जैसे application आपको open करते तो आप पर आपको install करके आप आपर option देखने को मिलता है लेकिन option ऐसा नहीं होगा दोस्तो इन इस्टल के लैप साइट में आपको एक try it now करके बटन देखने को मिलेगा जो वहाँ से open कर पाएंगे और जान सकेंगी application करता किया है दोस्तों तो यह काफी सारे application को support करता है तो जैसा कि आपको यहाँ पर देखना को मिलेगा one football live score इसको भी support करता है वहाँ आपको direct application को open कर पाएंगे और उसके बाद New York time crossword इसको भी आपको support करता है और उसके बाद यह support नहीं भी करता है दोस्तों क्योंकि यह जो feature है काफी new feature है हाल ही में launch हुआ है दोस्तों तो यह सभी application को support नहीं करता है तो आने वालेट समय में यह सभी application को support करने लगेगा और सभी application को आपको simply आप try it now पे tap करके उस application को बीना आप download करे बीना install करे वही से आप try कर पाएंग तो यह था आज के लिए गूगल के instant feature जो कि आप enable कर सकते आपने android phone पर और उसके मदद से आप किसी भी application को directly try it now पे tap करके उसको use कर पाएंगे तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आता तो जरू से इस वीडियो के एक like करेगा comment करेगा नीचे वीडियो के नीचे आपको य subscribe करने के बाद घंडी वाला वेटन को दबाएगा तो thanks for watching guys मैं मिलता हूँ सब लोगों से ऐसी और एक interesting वीडियो पर तब तक के लिए टाटा बाई बाई